अब बात है कि ऐसी सिंगर की जिनकी माँ सिंगर थी, एक्ट्रेस थी। उन्होंने सन 1946 में फिल्म शाहजहां में हीरोइन का रोल किया था, मगर घर वालों के विरोध के चलते अलविदा कहना पड़ा फिल्मी दुनिया को। लेकिन ये मन में ठान लिया था कि अगर बेटी हुई और अगर उसका रुझान संगीत और कला की तरफ हुआ तो वो उसे अपने सपने पूरे करने की आज़ादी देंगी। जनाब, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान ओरिजिन की, लंदन में पली बढ़ी जरीना आगा की बेटी सलमा आगा की। सिंगर बनने का ख्वाब देखने वाली सलमा आगा बंबई में जब फिल्मों में अपनी ज़मीन तलाश कर रही थी, तब उन्हें एक ऐसा ऑफर मिला जिसने उन्हें सिंगर के साथ साथ एक्ट्रेस भी बना दिया। बचपन से ही सलमा की अम्मी ने उन्हें संगीत की तालीम देना शुरू कर दिया था। महज 16 साल की उम्र में सलमा ने अपनी आवाज़ में पहला म्यूजिक एल्बम निकाला, जलवाए गज़ल, जिसमें उन्होंने एक गज़ल खुद लिखी थी। फिल्म का म्यूजिक दिया था उनकी अम्मी ने। इसके बाद गाने का सिलसिला चल निकला, प्रोग्राम्स करने लगी, पाकिस्तान में भी उन्हें काम मिलने लगा, लेकिन वो अभी स्टार डम अचीव नहीं कर पाई थी। कहीं ना कहीं हिंदी फिल्मों में काम करने की तमन्ना थी। उनकी ये हसरत पूरी हुई जब उन्हें बॉम्बे से एक फिल्म में गीत गाने का बुलावा आया। फिल्म का नाम था चाणक्य चंद्रगुप्त। इस फिल्म के म्यूजिक डायरेक्टर नौशाद साहब थे, मगर ये फिल्म कुछ दिनों के बाद बंद हो गई। इसी बीच उनकी मुलाकात राज कपूर से हुई। बातों बातों में पता चला कि वो गाने के लिए बंबई आई हैं। ऑफर भी मिला, मगर दुर्भाग्य से फिल्म बंद हो गई। इस पर राज कपूर ने कहा कि प्रोड्यूसर डायरेक्टर BR Chopra एक फिल्म बनाने जा रहे हैं, मैं तुम्हें रेकमेंड करता हूं, शायद कुछ बात बन जाए। तो सलमा आगा को आखिर एक दिन BR Chopra से मिलने का मौका मिल गया। BR Chopra work कर रहे थे निकाह फिल्म की कहानी पर। सलमा और BR Chopra की इस मीटिंग के बाद BR Chopra ने कहा, मैं तुम्हें ब्रेक दूंगा मगर एक शर्त है। सलमा ने पूछा, क्या शर्त? BR Chopra ने कहा, अगर तुम फिल्म में हीरोइन बनने को राजी हो जाओ तो फिल्म में गाने का मौका जरूर दिया जाएगा। आप ध्यान रखें कि BR Chopra के पास वो राज कपूर जी ने रेकमेंड किया था, एज ए सिंगर गई थी। BR Chopra ने देखा, उनको शकल सूरत भी ठीक लगी, उन्होंने कहा ये मेरी शर्त है।
कि सिंगर का मौका तो तब दूंगा जब तुम मेरी फिल्म में हीरोइन बन जाओ। ये बिल्कुल इसी तरह से जैसे एक बच्ची को कुछ काम करवाने के लिए उसकी पसंद की गुड़िया देने का लालच कर दिया जाता है। मुझे तो ऐसा लगता है कि बहुत बड़ी बात थी। और इस तरह सलमा को हीरोइन के रूप में उनकी पहली फिल्म ही नहीं मिली, बल्कि उनके गाए गीत दिल के अरमा आंसुओं में बह गए से वो फेमस भी हो गई और साथ ही साथ इसी गीत के लिए उन्हें फिल्म फेयर अवार्ड से भी नवाजा गया।
आप सुन रहे हैं रेडियो का number 1 show Suhana Safar with Annu Kapoor, सिर्फ 92.7 big FM पर।